आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Question है हमारे पास, if I ten equal to integration zero to pi by two limit x power ten into sin x with respect to x, then the value of I ten plus ninety into I I eight is clear. देखिए यहाँ हम इसको सॉल्व करने के लिए क्या करने वाले हैं, ये जो हमारे पास चल रहा है वैल्यू है ना, इसको INTEGRATION BY PARTS हम सॉल्व करेंगे। क्लियर। तो INTEGRATION BY PARTS में जो फॉर्मूला हमारे पास हुआ करता है u into we के INTEGRATION का, ठीक है, ये u और v आपके पास x के दो फंक्शन है, तो इनको सॉल्व करते हैं अगर हम, तो फॉर्मूला होता है हमारे पास first into integration of second minus differentiation of first integration of second whole integration, ये फॉर्मूला हुआ करता है हमारे पास। क्लियर। इसमें हम फंक्शन डिसाइड करते हैं किससे, आईलेट से। ये शॉर्ट फॉर्म है हमारे पास, आईलेट से हम फंक्शन डिसाइड करते हैं। ठीक है, आई जो है हमारे पास इनवर्स फंक्शन, एल जो है लॉगरिथमिक फंक्शन को डिनोट कर रहा है, ए जो है एल्जेब्रिक फंक्शन को, टी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को, और ई जो है वो एक्सपोनेंशियल फंक्शन को डिनोट कर रहा है। क्लियर। तो ये फॉर्मूला आप इसमें लगाते हैं तो देखें आपके पास क्या चल रहा है, आई टेन क्वेश्चन में चल रहा है हमारे पास zero to pi by two x power ten into sine x. ठीक है, तो अगर हम बात करें एक्स पावर टेन, ये हमारे पास एल्जेब्रिक फंक्शन है और sin x जो है वो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, तो ए पहले आता है, टी बाद में आता है, तो ये u रहेगा और ये v रहेगा आपके पास। क्लियर। अब इसमें हम फॉर्मूला अप्लाई करते हैं तो देखते हैं कैसा बनेगा ये, है ना। फॉर्मूला आपके पास क्या है, first into integration of second, तो sin x का INTEGRATION क्या हुआ, sin x का INTEGRATION माइनस cos x हो गया हमारे पास। ठीक है, minus differentiation of first, x power ten का differentiation ten into x power nine है ना, एक्स पावर एन का differentiation n into x power n minus one होता है, और दूसरे का क्या करना है INTEGRATION, तो sin x का INTEGRATION अभी हमने किया, sin x का INTEGRATION कितना माइनस cos x, तो ये माइनस की जगह प्लस हो गया। फिर इस पूरे का भी क्या करना है, INTEGRATION करना है, तो इस पूरे का INTEGRATION करोगे तो लिमिट तो चल रही जीरो से pi by two d x, और ये जो फर्स्ट पार्ट का INTEGRATION हो गया इसमें भी तो लिमिट रखनी है, upper limit pi by two और लोअर लिमिट जीरो, ये तो सॉल्व हो चुका है। क्लियर। तो वैल्यू देख लेते हैं हम यहाँ पर क्या बनेगी हमारे पास, तो आई टेन इक्वल टू, हाँ ये माइनस में है तो माइनस बिल्कुल आप बाहर ले सकते हैं। सबसे पहले देखो आप पाई बाई टू पुट करोगे एक्स की जगह, तो जब आप पाई बाई टू पुट करोगे तो पाई बाई टू की पावर टेन और कोस पाई बाई टू, तो कोस पाई बाई टू तो कितना हो जाता है, जीरो हो जाता है, माइनस। फिर आप लोअर लिमिट पुट करोगे तो जीरो की पावर टेन कितना देगा, जीरो, और जीरो को वन से मल्टीप्लाई करो या जीरो को किसी से भी मल्टीप्लाई करो कितना आएगा, जीरो आएगा। क्लियर। आगे चले हम प्लस, अब देखो सेकंड में क्या बना, टेन तो कॉन्स्टेंट आपके पास, ये जीरो से pi by two x power nine into cos x d x, तो यहाँ भी वही करने वाले हैं हम, INTEGRATION BY PARTS है, ये एल्जेब्रिक फंक्शन है तो ये रहेगा हमारा u, और ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है तो ये क्या रहेगा, v रहेगा। क्लियर। तो इसमें भी INTEGRATION BY PARTS का फॉर्मूला लगा देते हैं, तो I ten equal to ये टेन आपके पास फॉर्मूला लगाया आपने first into integration of second है ना? तो फ़र्स्ट इंटू सेकंड का INTEGRATION कोस एक्स का INTEGRATION sin x तो ये तो सॉल्व हो गया। तो इसमें तो अपर लिमिट रहेगी पाई बाई टू और लोअर लिमिट क्या रहेगी? Zero minus differentiation of first तो nine into x power eight है ना? ये डिफ्रेंशिएशन INTEGRATION ऑफ़ सेकेंड और होल INTEGRATION तो होल INTEGRATION करेंगे लिमिट वही रहेगी ज़ीरो से pi by two d x clear इसको और सोल्व कर लेते हैं, देखें कितना बनाइए। तो ये हमारे पास I ten equal to ten बाहर चल ही रहा आपके पास कंप्लीट सबसे पहले आप पाई बाई टू पुट करेंगे तो ये पाई बाई टू की पावर नाइन और साइन पाई बाई टू कितना होता है? वन होता है। तो वन को तो नोट करने का मतलब ही नहीं है मल्टीप्लाई में, है ना? माइनस ज़ीरो पुट करेंगे तो ज़ीरो की पावर नाइन तो ज़ीरो ही देगा तो कंप्लीट ज़ीरो बन जाएगा ये। क्लियर देखें आगे माइनस हाँ यहाँ नाइन कॉन्स्टेंट है तो नाइन बाहर ले लें। और इसके साथ जो बचेगा वो है ज़ीरो से limit pi by two x power eight sine x d x अब देखो, आप इस पार्ट को समझें, ये जो चल रहा है आपके पास, क्वेश्चन में आपके पास आई टेन क्या था? आई टेन था जिसमें एक्स की पावर टेन चल रही थी, बाकी लिमिट ज़ीरो से पाई बाई टू और sin x था। यहाँ भी वही हो रहा है, देखो। लिमिट ज़ीरो से pi by two sine x और एक्स की पावर कितनी? एट है। तो ये बनेगा हमारे पास कितना? आई एट तो इसका मतलब अगर हम बात करें यहाँ पर आई टेन किसके इक्वल चल रहा है? Ten into pi by two whole power nine minus nine into I eight ऐसा बन रहा है ये। क्लियर तो ये देखें आप आई टेन इक्वल टू यहाँ से ये बन गया आपके पास ten pi by two whole power nine और ये आगे मल्टीप्लाई होगा तो माइनस नाइनटी आई एट ये आपका आंसर आएगा आई टेन की वैल्यू ठीक है? तो ऑप्शन में देख लें हम टेन के साथ pi by two whole power कितना आपके पास? नाइन और जो वैल्यू फाइंड करनी थी देखो उसमें नाइनटी आई पावर एट और चल रहा है। तो इसको मैं क्या करता हूँ एल एच एस में ले आता हूँ, है ना? ये जो सेकंड टर्म है इसको मैं क्या करता हूँ एल एच एस में ले आता हूँ। तो ये आपके पास जो एग्जैक्ट आंसर जो बोला है उसने क्वेश्चन में, है ना आई टेन के साथ उसने क्या किया क्वेश्चन में ऐड कर दिया नाइनटी आई पावर एट तो कोई बात नहीं, हम भी इसको इधर ले आते हैं एल एच एस में। तो इसकी वैल्यू हो जाएगी ten into pi by two whole power nine. ठीक है, यही पूछा है क्वेश्चन में देख लें तो ten into pi by two whole power nine आएगा। पहले तो क्वेश्चन में देख लें, है ना, यही एल एच एस है आपका। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन कौन सा है? Option number third.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।